गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है मार्च 21, 2022 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे आपके लिए लेके आया हूँ। एक बार ब्रीफली थोड़ा सा देख लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं, फिर जाएंगे हम लोग इनकी डिटेल्स में। तो दोस्तों सबसे पहला जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा साइक्लोन्स के बारे में, क्योंकि अंडमान निकोबार में अभी एक साइक्लोन आने वाला है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो इन जनरल भी आपको साइक्लोन के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन दूंगा और उसके अलावा ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं ये किस तरह से मतलब ओरिजिनेट होते हैं, डायरेक्शन वगैरह, वो थोड़ी हम बात करेंगे, क्योंकि ज्योग्राफी का टॉपिक है तो ज्योग्राफी के टॉपिक काफ़ी कम आते हैं न्यूज़पेपर में, लेकिन जब भी आते हैं तो मुझे थोड़ी एक्स्ट्रा एक्साइटमेंट हो जाती है, क्योंकि पता ही आपको ज्योग्राफी मेरा ऑप्शनल भी रहा है। दोस्तों दूसरी बात करेंगे India's interest in Arctic. देखिए 2020 में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, एकदम से बिल्कुल पूछा गया था कि डिस्कस the, अ, मतलब why India is taking keen interest in Arctic. आज इसी क्वेश्चन को हम लोग अटेम्प्ट भी करेंगे, मतलब आपको मैं पूरा पॉइंट बता दूंगा, अटेम्प्ट तो आपने ही करना है, उसके बाद आप इसको सबमिट कर सकते हो। तो सीधा न्यूज़पेपर से डायरेक्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आ जाता है, इसीलिए तो न्यूज़पेपर इतना क्रूशियल होता है। जो लोग न्यूज़पेपर को स्किप करते हैं ना, आपको नहीं पता चलेगा कि कौन से दिन के न्यूज़पेपर से कौन सा एग्जाम में वो क्वेश्चन उठा के आपको एज it is दे देगा। न्यूज़पेपर दोस्तों बहुत क्रूशियल होता है। Reintroduction of Cheetah, देखिए ये दोनों, ये क्वेश्चन एक ऐसा है ना, यहाँ से पोटेंशियल क्वेश्चन एग्जाम में बनता ही बनता है। Prelims को तो छोड़िए, आप यहाँ से मेन से जरूर क्वेश्चन बनता है आपका जीएस पेपर 3 से, क्योंकि जब भी हम लोग किसी स्पीसी को इंट्रोड्यूस करते हैं या ट्रांसलोकेट करते हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बात करेंगे पूरे चीता के बारे में, इसकी हिस्ट्री आपको बताऊंगा कि इंडिया में कैसे इसको इंट्रोडक्शन किया जा रहा है, कहाँ इंट्रोडक्शन किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है, इसके लेके चैलेंज कौन-कौन से हैं और क्या-क्या सोल्यूशन यहाँ पे हो सकते हैं। Textile industry in India, ये आज का editorial सेक्शन है। मेरे ख्याल से अभी तक हम लोगों ने इतने दिनों से एनालिसिस कर रहे हैं, Textile industry के बारे में अभी तक बात नहीं किया है, एज अ लाइक डिटेल में बात नहीं किया था, स्पेशली साउथ, साउथ एशिया की Textile industry के हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। यही आज का एक्चुअली editorial सेक्शन भी रहने वाला है। फिर हम पढ़ेंगे Japan, इंडिया और RCEP regional cooperation economic partnership के बारे में बात करेंगे, क्योंकि Japan ने इंडिया को क्या किया है भैया, रिक्वेस्ट किया है कि सर आइए प्लीज़ आप RCEP को ज्वाइन कर लीजिए। तो आज हम लोग दो क्वेश्चन जो है यहाँ पे मेंस के अटेम्प्ट करेंगे। कंटेंट मैं आपको बता दूंगा, उसके बाद लिखना तो देखिए आपने ही है, आप उसको जाके सबमिट कर सकते हो और अपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कर सकते हो। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं, एक बार देख लेते हैं ब्रीफली आज फ्रंट पेज में क्या-क्या न्यूज़ दी हुई है, फिर थोड़ा आगे बढ़ेंगे।
Covishield second dose eight weeks after first, ये कोई खास न्यूज़ नहीं है। थोड़ा उन्होंने पहले जो है ट्वेल्व टू सिक्सटीन वीक का गैप हुआ करता था दो डोज के बीच में, अभी उन्होंने उस गैप को कम करके जो थोड़ा सा कम कर दिया है, मतलब उसको एट वीक्स कर दिया है, ठीक है, बस। और तो इसमें कुछ खास था नहीं। हालांकि जब पहले जो वैक्सीनेशन के बारे में हम लोगों ने बात किया था उसमें आपको मैंने कई सारी रिसर्च ऐसी बताई थी जिनका ये कहना था कि भैया अगर दो वैक्सीन के बीच में आप जितना ज़्यादा दिन का गैप रखोगे ना, उतनी ही ज़्यादा जो है आपकी बॉडी एंटीबॉडीज़ डेवलप करने के लिए तैयार हो जाती है। तो इन्होंने ये गैप थोड़ा सा अभी यहाँ पे कम कर दिया है। यही न्यूज़ थी। दूसरी न्यूज़ आफ्टर ये पूरा पॉलिटिक्स का न्यूज़ है, इसको करने का कोई फ़ायदा है नहीं। इसका जो पॉलिटिकल एंगल है वो आप कर सकते हो कि जो सीएम को जो है किस तरह से अटैम्प्ट किया जाता है, यहाँ पे मेजोरिटी जो रूल होता है वो किस तरह से होता है, यहाँ पे गवर्नर का क्या डिस्क्रिशनरी पावर्स होती हैं, इस तरह की कुछ कुछ चीज़ें अगर आपको करना है तो पॉलिटी में आप उस तरह से कर सकते हो। लेकिन एज सच ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं। कुछ पॉलिट कुछ लक्ष्मीकांत में आप ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। परफॉर्मर पेरिश केजरीवाल, ये पूरा एकदम से पॉलिटिकल न्यूज़ है। स्परियस लिकर, भैया नकली दारू पीने से, घटिया दारू पीने से बिहार में चौदह लोगों की अनफॉर्चुनेट डेथ हो गई है। तो ये हमारे लिए खास कोई इंपॉर्टेंट नहीं, हाँ, लेकिन थोड़ा सा आपको करना है तो आप उसको जो है करप्शन वाले पर्सपेक्टिव से या फिर जो नुकसान होता है नकली दारू से वहाँ से कुछ करना है तो आप इसको कर सकते हो, कहीं ना कहीं एग्जाम्पल देने के काम आ ही जाता है। थोड़ा ये देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग अपने मेन टॉपिक पे चलेंगे। Japan still hopes India will join RCEP. RCEP क्या है दोस्तों? ये है रीजनल, देखिए रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। देखिए ये जो है ना बहुत सारी कंट्रियों ने आपस में मिलकर एक पार्टनरशिप किया, बेसिकली एक, एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है ये। इसमें बहुत सारी कंट्रियां हैं, जैसे हमारे यहाँ पे China, Japan, South Korea, Australia, New Zealand और दस मेंबर जो एशियन कंट्री के हैं। बहुत बड़ा ग्रुप है दोस्तों, ये दुनिया की अभी तक की सबसे लार्जेस्ट जो है ट्रेड डील है। दुनिया का थर्टी परसेंट जो जीडीपी है वो ये कंट्री उसके अंदर होती है। इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया भी है, न्यूजीलैंड भी है। हालांकि जब इसकी नेगोशिएशन शुरू हुई थी 2011-12 के आसपास, उस समय इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर हुआ करता था, तभी इंडिया में कांग्रेस की सरकार थी। बाद में जब बीजेपी की नई सरकार बनी तो ये बीजेपी की सरकार का एटीट्यूड जो है ना वो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को लेकर थोड़ा सा नेगेटिव था। इलेक्शन रैलीज में भी लगातार बोला गया कि हम लोग फ्री ट्रेड अग्रीमेंट नहीं करेंगे, इसको इंडिया का नुकसान हुआ है। तो फाइनली 2019 में जब ये ट्रेड को फाइनली सिग्नेचर करने की बात आई तो इंडिया ने उससे बैकआउट कर लिया और 2019 में इंडिया ने इससे बेसिकली ऑप्ट आउट कर लिया था। इंडिया का कहना था कि ऐसा करने से क्या होगा कि चाइनीज़ जो सामान है ना वो इंडिया में डंप हो सकता है, तो उस डंपिंग को रोकने के लिए बेसिकली इंडिया ने इससे बाहर निकल गए थे। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि उस समय जो एटीट्यूड था वो ठीक था, लेकिन आज इंडिया की जो गवर्नमेंट है ना वो कई कंट्री के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने के लिए लगातार काम कर रही है। यूएई के साथ हम लोगों ने किया, ऑस्ट्रेलिया के साथ किया, कनाडा के साथ हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन के साथ भी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। तो जब इंडिया का भी जो अप्रोच है वो चेंज हो रही है, तो Japan ने इंडिया से रिक्वेस्ट किया है कि भैया आप आइए और आप RCEP को दोबारा से ज्वाइन कर लीजिए। लेकिन इंडिया का दोबारा से फिर से वही कंसर्न है, एक तो चाइना से हम डंपिंग होगा इंडिया में, पहले ही चाइना के साथ हमारा जो बहुत ज़्यादा ट्रेड डेफिसिट होता है, और अगर ये भी कर लिया तो भैया और ज़्यादा सामान इंडिया में चाइना का चाइना का आने लगेगा। वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे कंसर्न था इंडिया का, इसकी वजह से इंडिया ने इससे ऑप्ट आउट कर लिया था। लेट्स होप कि यहाँ पे क्या होता है। एक और छोटी सी न्यूज़ है, कहता है कि Quad has accepted India stand. Of course भैया, तो यूक्रेन के बारे में जब हम लोग बात करें, यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है, इसमें इंडिया ने जो है रशिया के ना तो अगेंस्ट में कुछ बोला है, ना ही रशिया के फेवर में कुछ बोला है, लेकिन हम लोग रशिया से जो है ऑयल फिलहाल इंपोर्ट कर रहे हैं जो कि काफ़ी डिस्काउंटेड है। क्वाड कंट्री Japan ने भी सैंक्शन लगाए हैं रशिया के ऊपर, ऑस्ट्रेलिया ने भी सैंक्शन लगाए हैं और यूएसए ने तो खैर लगाए ही हैं। तो इंडिया इन्हीं का मेंबर है, तो भैया वो ये सोच रहे थे कि इंडिया हमारा दोस्त है तो ये शायद हमारे साथ साथ मिलेगा, रशिया के ऊपर दबाव बनाएगा, लेकिन इंडिया ने ऐसा कुछ नहीं किया क्योंकि इंडिया की अपनी मजबूरियां हैं। मजबूरियां तो हैं ही, हमारा पूरा डिफेंस सेक्टर डिपेंड करता है। इंडिया ने अभी इन कंट्रीज़ को डांट भी लगाई थी, कुछ वेस्टर्न कंट्रीज़ को। इंडिया ने कहा था कि ऐसी कंट्री जिनके अंदर खूब सारा ऑयल है वो इंडिया को फालतू में ज्ञान ना दें, ठीक है, कि उन वहाँ से ऑयल मत मंगवाओ। पहली बात तो यूरोप से आज भी, यूरोप के अंदर आज भी रशिया से दुनिया भर का तेल आता है। यूरोप की 25% जो ऑयल की रिक्वायरमेंट है और 40% जो नेचुरल गैस की रिक्वायरमेंट है वो आज भी रशिया से आती है। यूनाइटेड किंगडम को छोड़ के बाकी किसी भी यूरोपियन कंट्री ने रशिया से अपने ऑयल इंपोर्ट को बंद नहीं किया है। तो भैया आप हमें कौन से, मतलब किस लिहाज से आप हमें ज्ञान दे रहे हो जब आप खुद उनका ऑयल को बंद नहीं कर रहे हो? और इंडिया को तो डिस्काउंट पे मिल रहा है, क्यों नहीं लेगा? इंडिया को तो पूरा ऑयल हम लोग इंपोर्ट पे ही डिपेंड करते हैं। तो कुछ कुछ आर्ग्यूमेंट थे जिसको भी जो है क्वाड ने समझा है और क्वाड ने कहा कि हम हम इंडिया की मजबूरी समझते हैं डेफिनेटली, और ठीक है जी, इंडिया ने जो स्टैंड लिया है वो बिल्कुल ठीक लिया है अपने हिसाब से। अमेरिका ने भी इंडिया के ऊपर सैंक्शन लगाने से मना कर दिया है, बाकी कोई भी कंट्री इंडिया के ऊपर फिलहाल सैंक्शन नहीं लगा रहे हैं। हाँ, लिप सर्विस कर रहे हैं वो लोग, बोल रहे हैं, लेकिन बोलने से क्या होता है, बोलते रहिए, अपने कोई फर्क पड़ता नहीं है। दोस्तों बढ़ते हैं आज के मेन आर्टिकल के ऊपर जो कहता है कि आइलैंड Andaman निकोबार में भैया वहाँ पे आ रहा है Cyclone. ठीक है, आप एक, थोड़ा एक बार अंडमान निकोबार की लोकेशन देख लीजिए। Prelims में जो है बहुत बार और स्टेट पीसीएस में तो भैया भयंकर यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
देखिए अंडमान निकोबार की अगर बात करें तो ये देखिए हमारे पास दो ग्रुप है ना, एक हमारे पास अंडमान निकोबार है, दूसरा हमारे पास जो है लक्षद्वीप वाला ग्रुप है जो कि अरेबियन सी के अंदर आता है। लक्षद्वीप जो ग्रुप है ना दोस्तों वो कोरल रीफ्स हैं, वो कोरल आइलैंड्स हैं, लेकिन अंडमान निकोबार वाले कोरल आइलैंड नहीं है, ये टेक्टोनिक एक्टिविटी से बने थे। जब हमारी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और दूसरी तरफ से कौन सी प्लेट आ रही थी, हमारी आ रही थी लोरेशियन प्लेट, है ना, लोरेशियन प्लेट। जब, जब ये दोनों प्लेट, लोरेशियन प्लेट जो मेजर प्लेट है और लोरेशियन प्लेट के अंदर ही, अ, जो आपकी जो, अ, म्यांमार प्लेट है, अ, वो एक माइनर प्लेट है। तो ये जब दोनों प्लेट आपस में टकराई थी तो टेक्टोनिक एक्टिविटी हुई, जिसकी वजह से अंडमान निकोबार ओरिजिनेट हुआ था। अंडमान निकोबार के बारे में आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो है नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान, ये साउथ अंडमान या लोअर भी कह सकते हो, और एक आ रहा है हमारा अंडमान। तो यहाँ पे दो आइलैंड ऑफ ग्रुप्स हैं, ऊपर की तरफ आता है अंडमान और नीचे की तरफ आता है निकोबार, जो कि यहाँ पे कार निकोबार आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। उसके अलावा एक चीज़ आपको और बता दूं कि लिटिल अंडमान और का और निकोबार, मतलब अंडमान और निकोबार के बीच में जो है एक चैनल होता है। इस चैनल का नाम पता क्या है? इसका नाम होता है टेन डिग्री चैनल। इसका नाम है टेन डिग्री चैनल, ठीक है। वैसे तो मतलब लैटिट्यूड होता है ये टेन डिग्री लैटिट्यूड, नाम हम लोगों ने इसका दे दिया चैनल। चैनल मतलब इट्स अ वाटर बॉडी, है ना, जो दोनों को आपस में, अ, सेपरेट करती है। उसके अलावा अगर आप देखो तो साउथ अंडमान और, अ, लिटिल अंडमान के बीच में भी, मतलब लोअर अंडमान बोल सकते हो, साउथ अंडमान भी बोल सकते हो, इनके बीच में भी यहाँ पे एक पैसेज होता है छोटा सा, इसे हम लोग बोलते हैं डंकन पैसेज, ठीक है, डंकन पैसेज। उसके अलावा अंडमान निकोबार और ऊपर जो यहाँ पे म्यांमार आता है, इनके बीच में भी एक चैनल है जिसे कोकोस चैनल कहते हैं। उसके अलावा अंडमान निकोबार यहाँ है और साइड में यहाँ पे इंडोनेशिया है, इनके बीच में भी एक चैनल आता है जिसे हम लोग ग्रेट चैनल कहते हैं। तो दुनिया भर की यहाँ पे छोटी-छोटी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि बारंबार वो एग्जाम में पूछता ही है। आ, उसके अलावा अंडमान निकोबार में अभी मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, बहुत जानकारी मैंने आपको दे दिया है। क्वेश्चन ये आपसे ये पूछता हूँ कि अंडमान के अंदर दो जो है वोल्केनिक, इरप्शंस भी होते हैं, आप मुझे ये बताओ कि उनमें से एक्टिव वाला कौन सा है, ठीक है। दो होते हैं, एक बैरन और एक नारकोंडम, इन दोनों में से एक्टिव कौन सा है आप एक तो वो बताओगे। दूसरी इन्फॉर्मेशन आप मुझे ये बताओगे कि अंडमान निकोबार का जो ज्यूरिसडिक्शन है वो कौन से हाई कोर्ट के अंदर आता है, वो तमिलनाडु हाई कोर्ट के अंदर आता है, आ, ये वो कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर आता है, किसके अंदर आता है, आप एक इन्फॉर्मेशन आप मुझे थोड़ी सी ये बता दोगे। अब बात करते हैं साइक्लोन के बारे में। देखिए साइक्लोन यहाँ तो ऑफ कोर्स क्योंकि ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है तो ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में ही बात करते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन ट्रॉपिकल एरियाज में ही होते हैं, ठीक है, इक्वेटर के ऊपर नहीं होते हैं, थोड़ा ध्यान रखना, इक्वेटर के ऊपर जो है वो साइक्लोन नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि साइक्लोन होने के लिए भैया कोरियोलिस फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है। कोरियोलिस फोर्स अगर नहीं होगा तो ये स्पाइरल नहीं बनेगा, और इक्वेटर के ऊपर कोरियोलिस फोर्स जीरो होता है। ज़्यादातर जो ये साइक्लोन आपको मिलते हैं ये मिलेंगे आपको टेन डिग्री से लेकर ट्वेंटी फाइव डिग्री के बीच में ज़्यादातर मिलते हैं। तो कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन तो आपको पहले से पता ही है कि जो टेम्परेचर ओशियन का है वो ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन डिग्री के से ज़्यादा होना चाहिए, है ना, वो सारी थोड़ी बहुत चीज़ें आपको पता है पहले से ही। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन पूरी दुनिया में आते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही आते हैं, जितने भी ट्रॉपिकल वाटर्स हैं सभी में आते हैं।
एक तो ये बात हो गई। आ, इनका अलग अलग नाम होता है दोस्तों अलग अलग जगह पे। जैसे यहाँ पे करेबियन आइलैंड्स में इसको हरिकेन बोलते हैं, साउथ चाइना सी में इसको टाइफून्स बोलते हैं। इंडिया वाले बड़े शरीफ हैं, हम लोगों ने इसका कोई खास नाम नहीं रखा, हम इसको सिर्फ और सिर्फ ट्रॉपिकल साइक्लोन ही बोलते हैं। हाँ, ऑस्ट्रेलिया में भी खास नाम होता है इनका, आप मुझे अगर कमेंट सेक्शन में बता दोगे तो मज़ा ही आ जाएगा भैया, ऑस्ट्रेलिया में इन साइक्लोन्स को क्या बोलते हैं। एक चीज़ यहाँ पे आप नोटिस करोगे इसी डायग्राम के अंदर कि ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है ना, इनकी डायरेक्शन क्या है, इनकी डायरेक्शन चलती है west to east, sorry east to west की तरफ। क्यों चलती है? क्योंकि यहाँ पे चलती हैं trade winds. Trade wind, trade wind की डायरेक्शन हमेशा ईस्ट टू वेस्ट होती है। तो जब ये ट्रेड विंड चलती हैं तो इसीलिए इन साइक्लोन्स को वो वेस्ट की तरफ जो है ड्रैग करके लेके जाती हैं। इसीलिए तो अगर आप इंडिया को देखो तो यहाँ पे आ, थोड़ा इसको मैं लाइट कर लेता हूँ अपनी पेंसिल को। तो अगर आप इंडिया को देखो तो जैसे हमारा बे ऑफ बंगाल है तो बे ऑफ बंगाल के अंदर साइक्लोन इस तरह से आते हैं, यहाँ पे साइक्लोन इस तरह से आते हैं, ठीक है। और एक चीज़ आपको और बता दूं कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर वो हमेशा एंटी साइक्लोन होते हैं, एंटी क्लॉकवाइज होते हैं, एंटी क्लॉकवाइज ही घूमते हैं, ठीक है। सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर ये क्लॉकवाइज घूमते हैं। तो जब भी बे ऑफ बंगाल के अंदर जब भी कोई साइक्लोन आता है तो वो वेस्ट की तरफ चलता है, मतलब वो इस साइड की तरफ चलता है। तो वो या तो तमिलनाडु कोस्ट के ऊपर या फिर वो आंध्रा कोस्ट के ऊपर या फिर ओडिशा कोस्ट के ऊपर हिट करता है। कभी-कभी वो वेस्ट बंगाल की तरफ भी चला जाता है जब ट्रेड विंड थोड़ी सी वीक होती हैं तो इस तरफ भी चला जाता है। और अगर अरेबियन सी के अंदर साइक्लोन आते हैं तो वो फिर वो जो है या अफ्रीका सऊदी अरेबिया की तरफ चले जाते हैं। कभी-कभी जो है गुजरात कोस्ट पर भी हिट कर जाते हैं जब वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं या फिर उस समय ट्रेड विंड जो है वीक होती हैं, फिर वो अपना पाथ खुद ही चूज़ करते हैं, अदरवाइज़ तो ट्रेड विंड को ही फॉलो करते हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे थी इस साइक्लोन के बारे में। एक चीज़ आपको और बता दूं कि ये जो साइक्लोन यहाँ पे आ रहा है, देखिए साइक्लोन के नोमेनक्लेचर को लेके ऑलरेडी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि साइक्लोन का जो है नाम कैसे रखते हैं। मेरे ख्याल से 2015 के अंदर ये क्वेश्चन आया था कि what is the mechanism of the nomenclature for the cyclones, इस तरह का क्वेश्चन था। क्योंकि 2014 के अंदर साइक्लोन आया था तो उसके बारे में ही ये क्वेश्चन था। तो बहुत सारी कंट्री होती हैं ऐसे ही जो अपना अलग अलग से नाम सजेस्ट करती हैं। जैसे इंडियन ओशन के अंदर जो है 13 कंट्रीज़ हैं जो अपना नाम सजेस्ट करती हैं और बार बार जो है वो रखा जाता है। इसके लिए मैं आपको एक सोर्स बता देता हूँ, आपने क्या करना है, आ, आपने गूगल पे जाना है और वहाँ पे करना है कि how in tropical cyclones are named. इतना लिखने के बाद आपने उसके एंड में लिख देना है इंडियन एक्सप्रेस। तो इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। एज इट इज़ उसी आर्टिकल से वो क्वेश्चन पूछा गया था और एज इट इज़ वही आपने उसमें मतलब थोड़ा वर्ड लिमिट ऊपर वगैरह करके ऊपर नीचे करके वही आपने वहाँ पे लिख देना है। ज़बरदस्त आर्टिकल है, वहाँ से आपका पूरा एक अच्छा क्वेश्चन तैयार हो जाता है। ऐसा नहीं है कि एक बार वो क्वेश्चन पूछ लिया गया तो दोबारा पूछा नहीं जाएगा। यूपीएससी में बार बार भी क्वेश्चन सेम टॉपिक से पूछे जा सकते हैं। ठीक है जी, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। काफ़ी इन्फॉर्मेशन होगी साइक्लोन के बारे में।
आ, ये देखिए आर्टिकल है जो कि जहाँ से ये क्वेश्चन उठाया गया है, 2020 का ये क्वेश्चन था मेंस में यूपीएससी में, why is India taking keen interest in the Arctic region, ठीक है जी। और इसका ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करोगे, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप उसको सबमिट करोगे, ठीक है। सभी लोगों ने इसको करना है। तो ये इसी आर्टिकल से रिगार्डिंग, इसी के कंटेंट के रिगार्डिंग दोबारा से एक और क्वेश्चन यहाँ पे है, आर्टिकल पढ़ सकते हैं, India hopes to put down roots in Arctic, roots in Arctic. थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको मैं दे देता हूँ। देखिए आ, इंडिया का जो स्टेशन है अभी Arctic के अंदर वो है हिमाद्री। जब आप Arctic की बात करते हो ना दोस्तों, इसका मतलब पता क्या होता है? Arctic का मतलब होता है कि जो 66 एंड हाफ जो हमारा Arctic सर्कल होता है ना, इससे ऊपर जितना रहता है वो सब Arctic होता है। तो जैसे आपका यहाँ पे जो है ये पेन कहाँ गया मेरा, हाँ, जैसे आपका ये 66 एंड हाफ है तो इसके ऊपर वाला जो एरिया है वो बेसिकली Arctic उसको कंसिडर किया जाता है, ठीक है, ये मतलब होता है इसका। तो इंडिया का ऑलरेडी यहाँ पे चल रहा है एक स्टेशन जिसका नाम है हिमाद्री। अब इसी के रिगार्डिंग आप मुझे क्वेश्चन बता दीजिए फटाफट कमेंट सेक्शन में। आपको ये बताना है कि अंटार्कटिका के अंदर, अंटार्कटिका के अंदर जो है इंडिया का कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है, इसके कमेंट सेक्शन में बताओगे तो भैया आपकी तैयारी और मुझे भी लगेगा कि हाँ भैया आपको मैं ठीक ठाक करवा रहा हूँ, ठीक है। तो वो सब करने वाले हैं। तो एक Arctic काउंसिल बनाई गई है जिसके अंदर ये जो कंट्री आती हैं इस सर्कल के अंदर वो सब इन्वॉल्व रहती हैं। आ, उसके अंदर जो है बेसिकली एट कंट्री होती हैं, Canada, Denmark, Finland, Norway, Iceland, Russia, Sweden और यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। आ, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स भी है ना यहाँ पे, ये ये है ना इधर, आ, तो इसकी वजह से यहाँ पे वो आ जाता है यूनाइटेड स्टेट्स भी। तो देखिए इंडिया यहाँ पे ऑब्जर्वर मेंबर है, मतलब और भी ट्वेल्व कंट्रीज हैं जो कि ऑब्जर्वर मेंबर हैं इंडिया, जिनमें से एक है चाइना भी यहाँ पे है, कई सारी कंट्री हैं। और बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे रहते नहीं, संख्या ज़्यादा नहीं है, मोस्टली यहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन ही रहते हैं, जो इंडिजिनस लोग रहते हैं। तो ये तो सारी सारी चीज़ें हो गई। इससे पहले भी इंडिया ने यहाँ पे तो 2007 में भी हम लोग यहाँ पे एक्सपीडिशन लेके गए थे, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। कहने का मतलब यह है कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है इंडिया का, इंडिया का जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। पहले देखिए यहाँ पे जियोग्राफिकल क्लाइमेटोलॉजिकल भी है। देखिए इंडिया में एक चीज़ है भैया जो कि हमारे कंट्री को चलाती है, हमारी कंट्री का इंजन है वो, वो है मॉनसून, ठीक है। और मॉनसून दुनिया का सबसे कॉम्प्लेक्स और सबसे फ्रजाइल क्लाइमेटोलॉजिकल फिनोमिना है। तो Arctic के अंदर जो भी हरकत होती है ना, उसका इम्पैक्ट मानसून के ऊपर भी पड़ता है। इसलिए Arctic के क्लाइमेट को समझने की हमें ज़रूरत है ताकि हम लोग मानसून को और अच्छे से समझ सकें। तो ये तो इम्पोर्टेंट है ही हमारे लिए, जो क्लाइमेटोलॉजिकल इंपॉर्टेंट है। और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे ट्रेड के पर्पज़ के लिए है ना, अगर ये Arctic फ्यूचर में, क्योंकि Arctic का बर्फ तो पिघलने वाला है भैया क्लाइमेट चेंज की वजह से, तो नए नए रूट ओपन हो सकते हैं यहाँ पे, है ना। तो Arctic से और बहुत सारा ऑयल भी यहाँ पे है, बहुत सारी नेचुरल गैस भी यहाँ पे है। रशिया के साथ हमारे रिलेशन पहले से ही अच्छे हैं, तो रशिया से हम लोग फ्यूचर में और ज़्यादा ऑयल इंडिया में इंपोर्ट कर सकते हैं अगर Arctic ओपन होता है तो। तो उसके लिए अभी से हम लोग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे खोज रहे हैं। नए नए ट्रेड रूट ओपन हो सकते हैं जिससे समय बचेगा शिपिंग वगैरह में, है ना, आने जाने में दिक्कत नहीं होगी, वो सारी सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ भी यहाँ पे हैं डेफिनेटली, क्योंकि ऑयल रिजर्व और वो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। और और ज़्यादा हम लोग अच्छे से रिसर्च कर सकते हैं इन वर्ल्ड के पास्ट क्लाइमेट वगैरह को जानने के लिए, Arctic में जो चीज़ें हो रही हैं वो सब हम लोग कर सकते हैं। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, जियोपॉलिटिक्स की अपॉर्चुनिटी भी डेफिनेटली यहाँ पे बनती है। जो जो नॉर्डिक स्टेट्स हैं, रशिया है, नॉर्वे है, सभी ये जो स्टेट्स हैं इनके साथ हम लोग जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर, क्लाइमेट के अंदर, जियोग्राफिकल और जियोपॉलिटिक्स रिलेशनशिप जो है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पे कर सकते हैं। बहुत सारे पॉइंट हैं, तो आपने क्या करना है, बस कमेंट सेक्शन में आप बस या तो कमेंट सेक्शन में बता दो, अलग से आंसर लिखने का मन, मन कर रहा है तो अलग से आंसर भी लिख सकते हो। वैसे यहाँ पे देखिए मैंने बताया हुआ है कि बिजनेस अपॉर्चुनिटी, मिनरल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, वो सारी सारी चीज़ें है ना, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हैं। उसके अलावा चाइना का एंगल तो साथ के साथ चल ही रहा है, क्योंकि चाइना भी यहाँ पे ऑब्जर्वर मेंबर है, वो भी बड़े धूमधाम से यहाँ पे रिसर्च कर रहा है अपने लिए, तो डेफिनेटली उसको भी काउंटर करने के लिए इंडिया को भी चाहिए कि भैया हम भी यहाँ पे कुछ ना कुछ करें, क्योंकि डायरेक्टली तो देखिए हम लोग Arctic से रिलेटेड नहीं हैं, लेकिन इनडायरेक्टली तो डेफिनेटली एक अपॉर्चुनिटी बनती ही है। Arctic जो सर्कल है, प्रॉपर Arctic सर्कल किसी कंट्री के ऐसे अंदर में ऐसा चाहता नहीं है, तो कई सारी कंट्री हैं यहाँ पे जो मेंबर हैं, जो डिसीजन वगैरह लिए जाते हैं, वो सारी चीज़ें हैं। और उसके अलावा इंटरनेशनली वो तो सब कुछ है ही। Rush in the toward Arctic rich resource rich Arctic, ये थोड़ा सा मुझे मिल गई थी कहीं पे अच्छी सी इमेज, तो आप इसको भी पढ़ सकते हो यहाँ पे कि Arctic के बारे में थोड़ा बहुत, ठीक है। रसिया इसको क्लेम करता है एरिया को, आ, किसी को ग्रीनलैंड करता है, कनाडा करता है, रशिया, वो सारी कंट्री यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आज का एक और क्वेश्चन आपके सामने है, discuss the benefits and the challenges of reintroducing cheetah in India, what should be the approach to make the project successful. Conserving the existing wildlife is better than reintroducing a new wildlife in habitat. In this backdrop, discuss the challenges in introducing cheetah in India. तो घुमा फिरा के कंटेंट दोनों का एक ही है, बस वो लैंग्वेज थोड़ी सी अलग रहती है। UPSC में भी बहुत बार ऐसा होता है, वो सिर्फ लैंग्वेज चेंज करता है और अंदर वाला मटेरियल लगभग लगभग यहाँ पे सेम ही होता है। तो बात यह है कि इंडिया की गवर्नमेंट ने मन बना लिया है कि भैया हम लोग चीते को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं इंडिया के अंदर। ये कोई नया टॉपिक तो नहीं है, पुराना टॉपिक है, बहुत समय से इसकी हम लोग बात कर रहे हैं। लेकिन एक्चुअली आज दो आर्टिकल आए हैं। एक तो ये वाला है African technique use to translocate deer from the Keoladeo, ये भी जीएस पेपर थ्री से है, इसको भी आप अलग से पढ़ सकते हो। और आज का जो एक्सप्लेनर सेक्शन है वो है complexity of the introducing African cheetah. तो दोनों ये जीएस पेपर थ्री से ही रिलेटेड हैं, तो ये तो हम मैं एक्सप्लेन ऐसा सच नहीं करूँगा, इतना समय नहीं है। ये थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ चीता के बारे में। देखिए दोस्तों, जब हम लोग चीता की बात करते हैं तो चीता जो है ना, ये इसको बिग कैट के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है, क्योंकि चीता, लायन, टाइगर ये सब ना कैट की स्पीसीज ही होते हैं। वर्ल्ड का जो है वो फास्टेस्ट तो डेफिनेटली मैमल है ही, बट इंडिया में जो है ना नहीं पाया जाता, इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है। एक्सटिंक्ट मतलब अभी इंडिया के ना तो जंगल में पाया जाता है और ना ही हमारे जूज वगैरह में पाया जाता है, पूरी तरह से ख़त्म है। Extinct in wild and extinct in you know captivity, कहीं पे भी नहीं है। पहले इंडिया में बहुत ज़्यादा चीता पाया जाता था। वैसे चीता की दो वैरायटी होती हैं, आपको मैं बताता चलूँ। एक वैरायटी होती है एशियाटिक वैरायटी और एक होता है अफ्रीकन चीता। अफ्रीकन चीते का जो साइज़ है वो थोड़ा सा बड़ा रहता है और एशियाटिक चीता का साइज़ का उतना बड़ा नहीं रहता है। आज के समय में एशियाटिक चीता सिर्फ और सिर्फ ईरान के अंदर पाया जाता है और अफ्रीकन चीता तो लगभग पूरे अफ्रीका में ही, खासकर जो ग्रास लैंड्स हैं वहाँ पे पाया जाता है। क्योंकि देखिए ग्रास लैंड में क्यों पाया जाता है चीता, लायन, टाइगर सब ग्रास लैंड में पाए जाते हैं, क्योंकि ये शिकार करते हैं, ये ना ये कार्निवोर्स होते हैं और कार्निवोर्स हमेशा हर्बीवोर्स का शिकार करते हैं और हर्बीवोर तो वहीं पे मिलेंगे भैया जहाँ पे घास होगा। तो घास खाने के लिए हर्बीवोर आते हैं और ये जो है घास के अंदर छिप के बैठे रहते हैं और एकदम से उनके ऊपर हमला करते हैं। तो जहाँ पे घास होता है वहीं पे सब कुछ होता है। तो एक तो ये चीज़ हो गई। एशियाटिक चीता पहले हम लोगों ने सोचा था कि हम लोग ईरान से लेंगे क्योंकि इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है। 1952 में ऑफिशियली इंडिया से चीते को एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। हालांकि कुछ एविडेंस ऐसा कहते हैं कि शायद इंडिया में 1967 तक भी चीता को देखा गया है, लेकिन हम लोगों ने 1952 में इसको बेसिकली कर दिया था। एक समय ऐसा हुआ करता था जब पूरे इंडिया में, पाकिस्तान में और नेपाल तक भी, जो अफगानिस्तान पूरे एरिया में चीता पाया जाता था। और आज की बात नहीं है दोस्तों, ये एंशिएंट टाइम में भी जो अगर अब हमारे ग्रीक लिटरेचर के अंदर भी ये मेंशन किया गया है कि इंडिया में चीता पाया जाता है। उसके अलावा हमारे बहुत सारे पुराने टेक्स्ट हैं उनके अंदर मेंशन किया गया है। उसके बाद मुगल्स जो है बहुत शौकीन हुआ करते थे चीता के। ऐसा कहा जाता है कि जो अकबर का जो ज़ू था, है ना, अकबर का जो ज़ू था उसके अंदर जो है एक हज़ार से भी प्लस चीते हुआ करते थे। और उसके बाद और भी टीपू सुल्तान का जो ज़ू था उसके अंदर भी जो है 200 से प्लस जो है चीते हुआ करते थे। भरमार थी चीतों की और उस समय चीते का शिकार करना एक बहुत बड़ी बात मानी जाती थी।
है ना, क्योंकि भागता बहुत तेज़ है ना, तो जो भागता है उसका शिकार करने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो इसका शिकार बहुत हुआ, मुगल्स ने इसका शिकार किया, हमारे जो देसी लोकल राजा थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इसका शिकार किया। इवन लास्ट में जो चीता मारा गया इंडिया में वो छत्तीसगढ़ में ही मारा गया। वहीं के जो लोकल राजा थे उन्होंने उनको मारा है 47 के आसपास। तो उसके बाद ब्रिटिशर्स ने भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया चीता को, आ, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने तो एक्चुअली बाउंटी ही रख दिया था। बाउंटी का मतलब ये होता है कि जो लोग चीता के मार को लेके मार के लेके आएंगे उसको हम लोग पैसा पे करेंगे। तो भैया ये तो बिजनेस बन गया, बहुत सारे लोगों ने चीते को मार दिया। तो कई बहुत सालों तक चीते को लगातार लोग मारते रहे मारते रहे और आखिरी में सिचुएशन ऐसी आ गई एक बेचारा पूरी तरह से ही ख़त्म हो गया। चीते की एक और ख़ास वैरायटी ये होती है, चीते की खास क्वालिटी ये होती है कि चीता को अगर आप कैप्टिविटी में रखते हो ना, मतलब अगर जू में रखते हो तो ये मेटिंग नहीं करता है। पता नहीं क्यों है ऐसा, लेकिन चीता को जू में रखने के बाद ये मेटिंग नहीं करता, रिप्रोडक्शन नहीं करता है। तो कैप्टिविटी में तो कर नहीं सकता, जंगल में आपने इसको सबको ख़त्म कर दिया तो अल्टीमेटली अनफॉर्चुनेटली ये पूरा ही ख़त्म हो गया, राइट। तो आ, बहुत नुकसान पहुंचाया ब्रिटिशर्स ने भी, बहुत शिकार वगैरह करते थे इसका और वो सारी सारी चीज़ें। तो खैर ख़त्म हो गया। लेकिन फिर बाद में इसको अभी इंट्रोड्यूस करने की बात आई कि भैया दोबारा से इंडिया में चीते को लेके आएंगे। चीते को इंट्रोड्यूस करने की जब बात आई तो बहुत समय तक बहुत बात आज ये आज की कोई नई बात नहीं है, इंदिरा गांधी के समय से ही चीता को इंट्रोड्यूस करने की बात कही गई। लेकिन फिर लोगों ने कहा कि नहीं नहीं ये सही नहीं है, क्योंकि इंडिया में जो एग्जिस्टिंग वाइल्ड लाइफ है भैया आप उसको ही प्रोटेक्ट कर लीजिए, आप हमारे लायंस को प्रोटेक्ट करिए, आप हमारे टाइगर्स को प्रोटेक्ट करिए और जो भी हमारे यहाँ पे हैं उनको प्रोटेक्ट कीजिए rather than introducing something new. क्योंकि चीता की जो एक ख़ास चीज़ ये होती है ना, चीता को जो बेस्ट फूड है, है ना, जैसे आपका बेस्ट फूड कुछ हो सकता है, खीर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, चीता को ना ये जो हमारा जो ब्लैक बक होता है, ब्लैक बक है ना, वो इसका फेवरेट फूड है। तो ये चीता ब्लैक ब्लैक बक के मांस को बहुत बहुत चाव से खाता है। तो उसकी वजह से भी ब्रिटिशर्स ने बेसिकली चीते को मारा। ये भी एक रीज़न हुआ करता था क्योंकि ब्लैक बक की संख्या बहुत ज़्यादा कम हो गई थी चीता की वजह से। तो इंट्रोड्यूस नहीं किया गया क्योंकि बहुत सारे एक्सपर्ट लोगों ने कहा कि अगर दोबारा से इंडिया में बुलाएंगे, मतलब री इंट्रोडक्शन करते हैं तो ब्लैक बक को ख़त्म कर देगा, वो सारी सारी चीज़ें। अब ब्लैक बक तो वैसे भी हम लोग यहाँ पे वो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो 1972 है उसमें एकदम शेड्यूल वन के अंदर है और बहुत क्रिटिकली एंडेंजर्ड भी है, तो उसको इसीलिए हम लोगों ने इंट्रोड्यूस नहीं किया। फिर वही घूमते फिरते बात जो है फिर वो 2008-2009 के आसपास आ गई। सरकार ने फिर से कोशिश किया कि इसको किया जाए, लेकिन 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने फिर से चीता को इंट्रोडक्शन री इंट्रोड्यूस करने से मना कर दिया था, मना कर दिया था। हालांकि पहले हम लोग सोच रहे थे कि ईरान से चीता लेके आएंगे, लेकिन ईरान ने भी हमें देने से मना कर दिया। फिर हम लोगों ने कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़, तंजानिया वगैरह को, उनको हम लोगों ने, नामीबिया, तंजानिया, उनको अप्रोच किया तो वो भी लोग मान गए हैं। तो 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने इसको मना कर दिया था, तो उसके बाद ये मामला पूरा ठंडे बस्ते में चला गया था। फिर हम लोगों ने कुछ अपने प्रोटेक्टेड एरियाज को आइडेंटिफाई किया और अभी क्यूनो जो नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के अंदर, उसको बेसिकली हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है कि हम लोग चीते को वहाँ पे इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। तो क्यूनो नेशनल पार्क के बारे में थोड़ा बहुत आपको पढ़ना है तो आप जो है आ, कुछ यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। आ, बाकी कुछ और इन्फॉर्मेशन आप पढ़ सकते हो। बाकी मुझे लगता है मैंने आपको ज़्यादा ही इन्फॉर्मेशन दे दिया है, इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए कि what are the challenges associated with the cheetah reintroduction, वो थोड़ा आपका पता होना चाहिए। और ठीक है, उसके अलावा क्या क्या सोल्यूशन ऐसे हो सकते हैं कि जो भी स्टेक होल्डर हैं उन सभी को आप कंसल्ट कीजिए। और जो चीते को लेके जो पूरा उसका हैबिटाट होता है वो प्रॉपर तरीके से मैनेज भी होना चाहिए, क्योंकि सरकार का कहना है कि हम लोग चीता क्यों इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, इसके लिए सरकार ने ना कई सारे प्रपोजल दिए हैं। उनका कहना है कि भैया हम लोग चीता इसलिए इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ताकि एक तो इंडिया की जो वाइल्ड लाइफ है वो और ज़्यादा डाइवर्स हो जाए, एक तो सरकार का ये कहना है। दूसरा सरकार का ये कहना है कि चीता को हम लोग इसलिए इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ताकि यहाँ के जो टॉप प्रेडेटर्स होते हैं उनको मेंटेन किया जा सके, जो कि फूड चेन के अंदर सबसे टॉप पे होते हैं ना, उनको टॉप प्रेडेटर कहते हैं। लेकिन एक्सपर्ट का कहना है कि ऐसा नहीं है कि इंडिया में तो ऑलरेडी बहुत सारे टॉप प्रेडेटर हैं, हमारे यहाँ पे जैकॉल है, लायन है, टाइगर है, है ना। तो एक नए को इंट्रोड्यूस करने का कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि उसकी वजह से कंपटीशन बढ़ेगा और जो एग्जिस्टिंग प्रेडेटर हैं उनके बीच में चैलेंजेस आ जाएगा, तो इसका नुकसान ज़्यादा होने वाला है, फ़ायदा कम होगा। एक सरकार आर्गूमेंट ये भी दे रही है कि जो चीता को हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे तो हम हमारी जो इकोलॉजिकल जो कंजर्वेशन एफर्ट है वो और ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से इंडिया जो है क्लाइमेट चेंज को अब टैकल करने के अंदर भी हम लोग काम कर सकते हैं। लेकिन एक्सपर्ट का कहना है कि ऐसा नहीं है, जो कि एग्जिस्टिंग हमारे पास जो ग्रास लैंड्स हैं उनका डिग्रेडेशन आप रोकिए, हमारे जो फॉरेस्ट हैं उनको उनके डिग्रेडेशन को रोकिए, जो फॉरेस्ट फायर होती हैं आप उनको रोकने के लिए प्रयास कीजिए। तो और भी तरीके हैं, सिर्फ यही एक तरीका नहीं आ, है चीता को इंट्रोड्यूस करने का, कोई ऐसा मतलब अभी बनता नहीं है, क्योंकि इतने साल से एक्सटिंक्ट हो चुका है, तो हमारी जो एग्जिस्टिंग वाइल्ड लाइफ है वो अपने हिसाब से ढल चुकी है ना। तो जैसे उनको उनका नया जानवर दिखेगा भैया वो तो वैसे ही डिसबैलेंस हो ही जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है। हाँ, तो ये पूरा मामला बनता है चीता को लेके। कंटेंट आपको दिया हुआ है, आप इसमें अच्छे से पढ़ सकते हो। उसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी तो उसके साथ भी आप इसको मर्ज कर सकते हो। अब बढ़ते हैं दोस्तों आज के editorial सेक्शन में क्या कहता है, get these wrinkles out of the South Asian text textile story. देखिए हमेशा आपके लिए मैं ऐसे ही लेके आता हूँ, पीपीटी की फॉर्मेट में लेके आता हूँ, तो आप ताकि आपके पास एक बढ़िया से कंटेंट यहाँ पे बन जाए। और कहने का मतलब यह है, जब Textile industry की बात आती है तो एशियन कंट्री हमेशा से ही यहाँ पे टॉप में रही है, कोई नया इंडस्ट्री हमारे लिए बिल्कुल भी नहीं है। ब्रिटिशर्स भी जब इंडिया में आए थे तो हमारी कॉटन Textile industry को पूरी तरह से उन्होंने कब कर लिया था काबू में। तो जब हम लोग Textile industry की बात करते हैं तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और इंडिया, है ना, ये कंट्रीज़ का नाम दुनिया में हमेशा लिया जाता है क्योंकि बहुत सारी मार्केट शेयर हम लोग करते हैं। खासकर अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया दुनिया का टोटल Textile industry का जो है फोर परसेंट शेयर होता है और इंडिया दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट Textile industry है। तो ये तो हो गया। बांग्लादेश एक बहुत बड़ा मार्केट उभर के आया है नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद में, हालांकि उससे पहले श्रीलंका का दबदबा हुआ करता था, आ, लेकिन जब वहाँ पे लिट्टे वगैरह को लेके वहाँ पे सिविल वॉर हुए श्रीलंका के अंदर, तो वहाँ पे चांसेस कम हुए, तो बांग्लादेश ने उसको टेक ओवर कर लिया। फिर बाद में बांग्लादेश ने अपने कंट्री के अंदर जो है मॉडर्न टेक्नोलॉजी भी इंट्रोड्यूस किया, जिसकी वजह से उसकी Textile industry जो है काफ़ी ज़्यादा ग्रो की है। तो अगर आप आज देखोगे ना तो बांग्लादेश की Textile industry बांग्लादेश की सबसे बड़ी इंडस्ट्री मानी जाती है। लेकिन जैसा कि हमेशा ही होता है, हर इंडस्ट्री के अंदर चैलेंजेस होते हैं, तो इसको लेके भी कुछ चैलेंजेस हैं। कौन कौन से चैलेंजेस है? पहली बात तो ये कि देखिए समय बदल गया है ना, टेक्नोलॉजी का समय आ गया है, नई मशीन का समय आ गया है भैया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, वर्चुअल रियलिटी, थ्री डी प्रिंटिंग, दुनिया भर की चीज़ें हैं, रोबोटिक्स का इंट्रोडक्शन हम लोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जॉब लॉस होने का बड़ा खतरा हो गया है, क्योंकि मशीनें टेक ओवर कर लेंगी तो जो लोग वहाँ पे काम करते हैं तो डेफिनेटली वो तो आउट ऑफ जॉब हो ही जाएंगे। और इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, भैया यहाँ पे पॉपुलेशन तो खूब है माशाल्लाह, है ना, तो इतनी बड़ी लोगों की पॉपुलेशन है, उनको काम धंधा मिलता है, उनका घर बार चलता है। तो जब हम लोग मशीनें यूज़ करेंगे, रोबोटिक्स, तो डेफिनेटली आउट ऑफ जॉब वो हो ही जाएंगे। इनइक्वालिटी बढ़ेगा, डिस्ट्रप्शन होगा और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी हो सकती है। सीधी सी बात है, जब लोगों के पास जॉब होगी ही नहीं तो वो क्या करेंगे, वो तो सड़कों पे आके नारे ही लगाएंगे, तोड़फोड़ करेंगे, राइट्स होंगे, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी हो सकती है। तो बहुत इंप्लीकेशन है इसके, है ना, ऐसा सिर्फ इकोनॉमिकल इंप्लीकेशन नहीं है, पॉलिटिकल इंप्लीकेशन भी यहाँ पे है। Concentration of the market power by the global giants and the more vulnerable to the cyber attacks. तो नया टेक्नोलॉजी आएगा तो साइबर अटैक होने के भी चांसेस यहाँ पे बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपका पूरा सिस्टम जो है वो कंप्यूटराइज्ड हो जाएगा, ऑनलाइन हो जाएगा। ग्लोबल जायंट्स की बात करता है, मतलब अभी जैसे छोटे छोटे जो मंजले या जो मीडियम टेक्सटाइल जो इंडस्ट्री हैं, थोड़ी बहुत बेचारे वो काम धंधा करते हैं, लेकिन अब अब वो तो लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंट्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, तो वो तो ऐसे ही बंद हो जाने वाले हैं। तो बचे ने बचे हैं जो बड़े वाले, अब बड़े वाले जो है पूरा मार्केट को कैप्चर कर लेंगे। ये कुछ चैलेंजेस हमारे सामने हैं। सीधी सी बात है भैया, छोटे वाले तो इंट्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे इतनी महंगी महंगी टेक्नोलॉजी को, वो तो बंद ही करना पड़ेगा उनको तो अपना काम धंधा, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। लेकिन प्रॉब्लम है तो सोल्यूशन भी होगा। क्या सोल्यूशन है आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चन भी मैंने शायद लिखे थे इसके लिए, कहाँ गए, हाँ ये रहे ना क्वेश्चन, तो आप इस क्वेश्चन को भी दोस्तों देख सकते हो। Textile industry has huge potential to become the part of the economic growth of the South Asia in general and India in particular. तो ये एक क्वेश्चन है। Discuss the challenges faced by the textile industry in South Asia, suggest the measures India needs to take to overcome the challenges to be a leader in this sector. तो ये दो क्वेश्चंस हैं कंटेंट सबका सेम है। क्या सोल्यूशन हो सकते हैं देखिए, the integration of skilling and the technological investment. तो सब सीधी सी बात है, समय के साथ आपको चलना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी में आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, लोगों को स्किल देने पड़ेंगे, आपको उनको एजुकेशन देना पड़ेगा। Ensure living wage and the ease of access to education, तो लोगों को एजुकेशन दीजिए। लिविंग वेज का मतलब ये है कम से कम इतना पैसा तो उनको देना पड़ेगा कि वो कम से कम बेसिक ज़रूरतें अपनी पूरी कर सकें, है ना। क्योंकि देखिए अभी एशिया, वियतनाम, फिलीपाइंस, अगर इन कंट्रीज़ की हम लोग बात करते हैं, India, Pakistan and all that, Bangladesh, यहाँ पे विदेशी कंपनियाँ क्यों आती हैं? खासकर वो कंपनी आती हैं जहाँ पे लेबर इंटेंसिव जो आ, काम होता है, क्योंकि यहाँ पे लेबर सस्ता होता है, कम पैसे में आप काम करवा सकते हो आराम से। क्योंकि अगर आपको यूके के अंदर लोगों को काम दोगे तो आपको कई गुना ज़्यादा पैसा पे करना पड़ता है। तो एक तो लिविंग वेज आपको यहाँ पे लोगों को देना पड़ेगा। उसके अलावा digitalisation and the automation in area such as design, prototyping, production, वो आपको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। जितना जल्दी हो सके उतना इंट्रोड्यूस कीजिए, क्योंकि जितना लेट होते चले जाओगे फिर आप पिछड़ते चले जाओगे। जैसे ही नया टेक्नोलॉजी आएगा आप उसके साथ कोप अप नहीं कर पाओगे। क्विक ट्रांसपोर्टेशन की रिक्वायरमेंट है ताकि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होती है वो थोड़ी सी जो है कम हो जाए। तो फैक्ट्री से जो है कोस्टल एरिया तक, पोर्ट तक, और फिर जब आप अगर रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हो, मशीनरी इंपोर्ट करते हो, तो वो भी जल्दी से जल्दी हो सके, जिसमें आपका जो इनपुट कॉस्ट कम हो सके। इनपुट कॉस्ट कम होगा तो ओवरऑल जो आउटपुट है वो भी मतलब सामान बनेगा वो भी सस्ता होगा। ये सारी की सारी इन्होंने यहाँ पे बातें बोली हैं। Tax exemption, so the reduction in the imported technology, accessibility to the financial incentive जो सरकार अभी दे रही है, ये काफ़ी अच्छे स्टेप हैं। तो जो भी अगर आपको मशीन वगैरह इंट्रोड्यूस करनी है Textile industry में, सरकार अभी उसके ऊपर बहुत ही कम इंपोर्ट टैक्स ड्यूटी उसके ऊपर लगा रही है। सस्टेनेबिलिटी का भी ध्यान यहाँ पे आपको रखना पड़ेगा। खासकर यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिकन कंट्रीज ऐसी होती हैं वो उन टेक्नोलॉजी के अंदर इन्वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करती, उन इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करती जो कि क्लाइमेट फ्रेंडली नहीं होते हैं, या फिर जहाँ पे चाइल्ड लेबर किया जाता है, वो सारी की सारी चीज़ें। तो ये बड़ा एक अच्छा सजेशन है कि ये जो इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश में जो इंडस्ट्री है वो सस्टेनेबिलिटी के ऊपर फोकस करे, क्योंकि दोस्तों 15 से 20% का जो पोल्यूटेंट्स होते हैं वो Textile industry से ही आते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन भी फैलता है। तो ग्रीन, हम लोग ग्रीन एग्रीकल्चर का यूज़ करें, जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज हैं वहाँ से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी लें जिससे हमारी मशीनें वगैरह चलें। तो सस्टेनेबिलिटी को इंट्रोड्यूस करना बहुत ज़रूरी है ताकि और ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पे आ सकें और फॉरेन जो बायर्स हैं वो Indian प्रोडक्ट्स को जो है वो कंसिडर यहाँ पे कर सकें। रीस्किलिंग और अपस्किलिंग भी ज़रूरी है। देखिए मतलब ऐसा नहीं है कि आपको एक बार जॉब मिल गया तो आप हमेशा के लिए जॉब करते ही रहोगे। भैया समय बदलता है, टेक्नोलॉजी बदलती है, तो लोगों को नया नया स्किल देने की भी ज़रूरत है, है ना। तो वो सारी सारी बातें इन्होंने यहाँ पे बोली हुई हैं। इंडिया को लेकर स्पेशली यहाँ पे क्या पोटेंशियल हो सकता है, ओवरऑल पोटेंशियल और इंडिया को लेकर पोटेंशियल।
Access to affordable labour continue to be an advantage, वो तो ऑफकोर्स है ही, क्योंकि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है तो लोग कम कम पैसे में भी काम कर लेते हैं। The country such as India with a very high number of the scientist and the engineers could lead. देखिए हम लोगों ने क्या बात किया था ऊपर, हम लोगों ने कहा था कि नया टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे इंडिया को एक्स्ट्रा एडवांटेज है, क्योंकि as compare to Bangladesh, Sri Lanka और पाकिस्तान, इंडिया के पास ह्यूमन रिसोर्स ज़्यादा अच्छा है, तो डेफिनेटली हम उनको उनसे आगे लीड कर सकते हैं, है ना। ये बहुत बढ़िया फ़ायदा इंडिया में, आ, क्योंकि इतने सारे इंजीनियर साइंटिस्ट लोग हैं, नए नए डिस्कवरी कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं, अपस्किल कर सकते हैं ना, वो सारी चीज़ें। इंडिया का जो पोटेंशियल है, India potential lies in the resources की इंडिया में कमी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा खासा है, टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट लोग कर ही रहे हैं। डेमोग्राफिक डिविडेंड मतलब हमारी बहुत पॉपुलेशन यंग है, तो वर्किंग आवर्स हम लोग ज़्यादा लंबे समय तक काम कर सकते हैं। उसके अलावा जो यूएसए और चाइना के बीच में जो ट्रेड वॉर चल रहा है, इसका बेनिफिट डेफिनेटली इंडिया को मिल सकता है और इंडिया को लेना भी चाहिए। और टेक्सटाइल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहां पे हमें बहुत ज़्यादा एडवांटेज है, ठीक है। इंडिया में सप्लाई की बिल्कुल भी कमी नहीं है, रॉ मटेरियल हमारे पास खूब है। पूरा ब्लैक जो सोइल वाला पूरा एरिया है, Gujarat, Maharashtra, some part of Telangana and all that, वहाँ से हमारे पास खूब सारा टेक्सटाइल आता है। पंजाब में बहुत ज़्यादा कॉटन ग्रो किया जाता है, part of Haryana as well. तो कमी नहीं है हमारे पास रॉ मटेरियल की, बस कमी किस चीज़ की है कि आप वो थोड़ा थोड़ा मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इंट्रोड्यूस कीजिए, ठीक है, कुछ नया नया रिसर्च कीजिए और सारी टेक्नोलॉजी को आपस में इंटीग्रेट करने की ज़रूरत है। तो वो सारी की सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बोली हुई हैं। इंडिया ने अभी थोड़े समय पहले ही 1.4 बिलियन यूएस डॉलर जो है हम लोगों ने इन्वेस्ट करने की बात कही है सरकार ने Textile industry में, टेक्सटाइल पार्क वगैरह हम लोग बनाएंगे, जो कि एक बहुत बढ़िया एक एक स्टेप है। अगर ये स्टेप दोस्तों प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट हो गया ना, तो आप ये समझ लीजिए कि इंडिया जो है Textile industry में वर्ल्ड लीडर बनने से उसको कोई रोक नहीं सकता। उसके अलावा और भी कई सारे ऐसे स्टेप हैं जो इंडिया ने ले रही हैं, फ्यूचर में और भी ज़्यादा लेने की ज़रूरत है। जैसे labour law reform, additional incentive आप दे सकते हो, इनकम टैक्स रिलैक्सेशन आप दे सकते हो, ड्यूटी रिडक्शन जैसे इंपोर्ट ड्यूटी आप कम कर सकते हो, एक्सपोर्ट ड्यूटी को कम कर सकते हो, सारी चीज़ें। मैन मेड फाइबर से भी कंपटीशन बढ़ रहा है धीरे धीरे, सिंथेटिक फाइबर से, तो कॉटन की जगह आजकल टेक्सटाइल जो है नई नई चीज़ें भी आ रही हैं फाइबर वाला, तो वो कुछ आप उसमें भी कर सकते हो डेफिनेटली, क्योंकि वो भी Textile industry के अंदर इंक्लूड किया जाएगा। ये चीज़ें कुछ हम लोग कर सकते हैं। हालांकि सरकार अच्छा खासा कर रही है, लेकिन इन्होंने कहा कि फ्यूचर में अगर आपका रेलेवेंट रहना है तो ये स्टेप और ज़्यादा एक स्टेप आप आगे जा सकते हो। बस यही था इस पूरे आर्टिकल के बारे में। I hope इसके करने के बाद आप ये जो है आंसर डेफिनेटली अटेम्प्ट कर सकते हो, क्योंकि मोस्टली कंटेंट जो है इस आर्टिकल में कवर कर दिया गया है। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल दोस्तों हमारे पास हैं। Yemen rebels, Saudi Aramco facility है ना, सऊदी अरेबिया के ऊपर दोबारा से अटैक किया है यमन ने, तो ये हमारा यहाँ पे सऊदी आ जाता है, इधर आपका यमन आ जाता है, तो यहाँ से लगातार अटैक करते रहते हैं लोग, है ना। तो यमन से जो है लगातार यमन से इधर कभी इधर कभी इधर जो है वो लोग अटैक करते ही रहते हैं। तो हम यम हूथी और वो जो सरकार के बीच में लड़ाई चल रही है, कोई नया टॉपिक नहीं है, आपको पहले से इसके बारे में पता है, तो थोड़ा सा इसको पढ़ना तो आप पढ़ सकते हो। ये हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है।
जापानीज़ जो है ये भी हम लोगों ने कर लिया है। Indian air Indian air force plans to cut down time to fighter jets. देखिए ठीक है, हमारे पास यहाँ पे ऑफिशियली 42 स्क्वाड्रन होनी चाहिए, लेकिन हमारे पास अभी स्क्वाड्रन कम है, तो एयरफोर्स का कहना है कि भैया इंडिया को जल्दी से जल्दी नए नए जो फाइटर प्लेन्स वगैरह हैं वो एक्वायर करने चाहिए, या तो उसको ख़रीदें या फिर इंडिजिनसली डेवलप करें, या जैसे सुखोई हो गया या दूसरे हो गए एम के वन ए, ये सब जो है आप उसको इंट्रोड्यूस कर सकते हो। तो यही थोड़ा सा था, कोई ख़ास अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई ख़ास नया एक्विजिशन होता है, नई टेक्नोलॉजी आती है, वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये डेली बेसिस की न्यूज़ हमारे लिए खास इंपॉर्टेंट नहीं होती है। ये अभी आप पढ़ सकते हो, ओह ये तो हम लोगों ने कल कर लिया था, कल वाले आर्टिकल का है, तो जो जिन बच्चों ने कल नहीं किया था तो वो भी आप इसको देख सकते हो, है ना। जो गोल्डन लंगूर है उसकी पॉपुलेशन कम हो रही है। तो यही था दोस्तों आज के लिए। आई होप आपको मज़ा आया होगा आर्टिकल करने में। आज के आर्टिकल थोड़े लंबे थे, कम थे लेकिन मज़ेदार थे, लंबे थे और एग्जाम में क्वेश्चन पूछने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस यहाँ पे बनते हैं। तो जो स्टूडेंट हमारे यहाँ पे नए हैं उनको मैं बता दूं कि हम लोग एक नया अपना फाउंडेशन कोर्स भी लॉन्च कर रहे हैं। अगर आपका मन है, अगर आप चाहते हो कि आप हमारे साथ जुड़िए, फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके क्लिक करके आप कर सकते हो। हज़ार से ज़्यादा घंटे की क्लासेस आपकी चलेंगी, Prelims, मेंस और एसए की टेस्ट सीरीज़ भी हम लोग यहाँ पे इन्वॉल्व कर रहे हैं। उसके अलावा डेली क्विज और Prelims की टेस्ट सीरीज़ और पंद्रह दिन में टेस्ट होगा, डेली टेस्ट होगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगी, मतलब प्रिंटेड नोट्स वगैरह आपको मिलेंगे। कमी किसी चीज़ की भी आपको हम लोग नहीं आने देंगे। तो अगर कोई ज्वाइन करना चाहता है तो डेफिनेटली लिंक पे क्लिक कर सकता है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best and जय हिंद।